तो सेब और प्याज में मिलने वाले थायोज जो होते हैं, यह oxidative stress को अकम करते हैं, anti-oxidant properties होती हैं इनमें और यह विटलाइको patients को खाना चाहिए हमें क्या नहीं खाना चाहिए विटलाइगो के पेशन्स को तो scientifically अगर हम बात करें कि आम, मैंगोज, बदाम, पिस्ता, अरीका नट या फिर सुपारी जितनी भी बेरीज होती हैं आपके क्रैनबेरी हो गया, रैस्बेरी हो गया आपका या चाए, इन सब का हमें सेवन नहीं करना है, इसमें होते हैं plant-based phenols and tannins ये phenol and tannin आखिर क्या करते हैं body में जाके, ये हमारे रंग बनाने वाले कोशिका है या फिर keratinocytes में ऐसे molecule produce करते हैं, जिसे हम कहते हैं अगर medically बात करें तो TNF और interleukins, tannins और phenols जो इन चीजों में खाने वाले चीजों में मैंने अभी आपको बताए हैं ये जाके रंग बनाने वाले कोशिकाओं पर अट्रैक करते हैं और वहां से बनते हैं TNF और interleukin ये जाके सफेद दाक्योत पत्ति करते हैं तो हमें सुपारी, आम, अरीका नट, रेड़ चिली, चाय ये सब हमें avoid करना है कम मातरा में consume करना है बिल्कुल अवर्ट तो लाइफ में नहीं कर सकते हैं लेकिन इनका सेवन हमें कम करना है इनके अंदर जो plant-based phenols and tannins हैं अगली अगर मैं बात करूँ तो क्या खाना चाहिए तो हमें खजूर, figs, उनके अंदर अथिक मातरा में copper और anti-oxidants मिलते हैं ये खा सकते हैं, चकुंदर हो गया, गाजर हो गया, ये हम खा सकते हैं, इनके अंदर beta-carotines होते हैं और anti-oxidants होते हैं, जो vitiligo में help करते हैं, रंग बनाने में help करते हैं मश्रूम अगर आपको खाना पसंद है, तो एक नई study आई है जो ये show करते हैं क्रेमिनी मश्रूम is a type of mushroom, जो थोड़े से coffee color के होते हैं ये वाले मश्रूम नॉर्मल जो हमारे घर में white color के button वाले मश्रूम होते हैं उनसे इन में almost double selenium, copper, vitamin B3, vitamin B5 और vitamin B12 जो भी recommended dietary allowance है, एक दिन में जितना भी एक इनसान को copper चाहिए होता है, selenium चाहिए होता है ये उसकी values को almost 30-40% पूरा करते हैं तो क्रेमिनी मश्रूम अगर आपको कहीं मिले, तो आप इसका सेवन कर सकते हैं, इसमें vitiligo में help मिलिए प्याज और सेव प्याज और सेव की अंदर एक compound होता है, जिसे हम कहते हैं thiols थायोज जो होते हैं, जो मैंने पहले बताया अपनी वीडियो में, जो vitiligo की उत्पत्ती हो रही है, वो कैसे हो रही है, जो उसका mechanism है, वो कैसे हो रहा है, oxidative stress, ये oxidative stress कैसे होता है, हमारे खून में nascent oxygen का production होता है, इसी को आरवेदी करंथों में अच्छली पित भी कहा गया है, तो ये जो free radicals हैं, जो oxidative stress हैं, ये हमारे रंग बिनाने वाले कोशिकाओं पर हमला कर रही हैं, जिसकी वज़े से सफेद दाग की उत्पत्ती हो रही है, तो सेब और प्याज में मिलने वाले थायोज जो होते हैं, ये oxidative stress को कम करते हैं, antioxidant properties होती हैं इनमें, और ये vitiligo patients को खाना चाहिए, अब मैं एक बहुत interesting controversial बात करूँगा, वो है whey protein, आजकर हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग whey protein यूज करने लगे हैं, तो whey protein का क्या correlation है सफेद दाग के साथ, क्या सफेद दाग की patients को जिम जाने वाले लोगों को whey protein लेना चाहिए, कहीं whey protein से vitiligo की onset तो नहीं शुरू हो जाता है, तो discuss करते हैं ऐसी तीन चीजें जो whey protein में होती हैं, जिससे कि विटलाइगो को effect हो सकता है, वो तीन चीजें है, सिस्टीन, सिस्टीन भी actually thiol produce करता है body में जाके, जो कि मैंने पहले बताया भी आपको सेब और प्यास में मिलता है thiol अधिक मा सेकेंड चीज जो है वो है lactoferrin, lactoferrin का मतलब है कि iron bounding protein है, यह हमारे शरीर में जो iron होता है उसको बांद के रखता है, तो जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया कि जब तक हीमोग्लोबिन का level 11 नहीं हो जाएगा, तब तक विटलाइगो patients में उतनी अच्छे improvement नह जो चीज है वो है lacto-preoxidase, lacto-preoxidase क्या करता है, जो हमारी body में heavy metals होते हैं, उनकी chillation या उनकी neutralization करता है, और यह heavy metals भी actually same pathway पर आट कर रहे हैं, यह भी oxidative stress हमारी body में कर रहे हैं, घुमा फिरा के सारी चीजें जो विटलेगों का pathway अब तक दुनिया में identify हुआ है, वो है free radical की वज़े से oxidative stress याने की पित्कियोत पत्ति, याने की रंग बिनाने वाली कोशिकाओं पर हमला होना oxidative stress का और auto antibodies का बनना जो जाके हमारे melanocytes पर attack करती है, तो जितने भी चीजें मैंने आपको बताई हैं खाने में, save हो गया, प्याज हो गया, whey protein हो गया, आपका copper वाली च सारी चीजों का सेवन करने से vitiligo patients को help मिलेगी, obviously रात को सोने से पहले अगर तांबे के वरतन में पानी पीते हैं उससे भी आपको फायदा होगा, तो चीजें नहीं खानी हैं, वो कौन सी हैं, जिससे की body में पित्कित पत्ति होती है, या oxidative stress बढ़ता है, जैसे की आम, लाल मिर्च, हरी मिर्च, आपके जितने भी berries हैं, सुपारी, ये सब हमें नहीं खाना है, इस वीडियो को आप please share कीजे, channel को subscribe कीजे, मैं ऐसे और remarkable results जो मेरी team achieve कर रही है, वो आपके साथ share करता रहूँगा, और आने वाले वीडियो के लिए please एक question पूछे, मैं आने वाले time में ए दो